पुद्मानी वलोफ्यू, वैलकम बेग, लाश लेक्चर मां प्रिदाजिन पाट परण दोज भुए लोग, के दाज्यू छे, ए मोटा खेने, के वामागे छे पहाड, तो छोतिस, बाबु नामना एक जेंटल्मेंट व्यक्ति, ए बाबु जी टेवेटर पूट बूट मान हो ए निपासे आवे छाने, चाल लेगे लामने छे, दो मां छे ए जगदीस बाबु ने एक लगाव थाई छे, आक एक मारी साइड नो हो ये उलागे छे, तो जगदीस बाबु एने प्रश्णो तरी करे छे, एने प्रश्णो पूछे छे, बाई तु क्या नो, तारु नाम चे, तो के पहाड थी, अल्मोडा थी, पंदर 20 मिल दूर होई छे, एक मारू गाम, ती के तो एक गामनु नाम तो हसे, तो मदन छे एना गामनु नाम केता, इने संकोच थाई छे, सामाटे तो के एक एना गामनु नाम केता, अलगज प्रकार्नु छे, एटले, उवावा मान पासने कारण के मदन ने नाधि खबर का जग्दिस बाबु पन पहार ना चे अटले कि आने मजा खुडाउसे तो इक एने विचीत्र लाग से गामनु नाम एटले मदन छे एने गामनु नाम केतो नाधि छता जग्दिस बाबु बहुँ जोर दे इने पूछे छे एटले एक दम संकत साथे कहे छे के डोट्टियालगो मारा गामनु नाम छे के डोट्टियालगो तेरे जग्दिस बाबु ने जे एकाकी पन लागतु तू सामाटी लागतु तू तो के मनुष्योनी भावनाव विचित्र होई छे तो कियारेक निर्जन निसंग कोई हारे नहो एवी जग्यें ये मानस एकलू बेठ हुएं छताएं बधु पोतानू लागे छे औने क्यारेक घणा बदा मानस होई छताई के मानस क्यारेक एकलू एकलू फिल करे छे आ उकियारे थाई छे तो के कोई पोतान व्यक्ति ये ना थी दूर थाई ग्यूँए अथवा तो मन उदास होए त्यारे बधा होए छता कोई नथी एवू थाई छे तो आचे जगदिस बाबोने केफेन वाटलो सोर गूल छ चोक माटला मानसोनी भीड छे छता एने बोव एकलू एकलू लागतु तु एमाई मदन एना बाजून ना गाम नो निकडो आभी एने खबर पेड़ी के डोटियाल गोनो छे त्यारे जगदिस बाबोना आँख माजे एकाकी पन्नी स्याही पड़ेली हती ये जाने अचानक दूर थेगे अने जगदिस बाबो ये मदन ने कीथू के तु रोटियाल गोनो छो हूँ पनी के तारा गामनी भाजूनू जे गामडू छे पहाड मा त्यानो एके हूँ छू आटलू सामभडताज मदन छे एकदम अतितमा जो तोरियो जाने पोताना लोकोन याद करवाला चाने जो वालाएगो अतितमा मदन छे ए खोवाई गयोतो अने पोताना लोकोने गोत तो हुए ए तरत ज एना चेहराना भाव छे ए लागता हता त्यारे सूप्रहेतन करतो तो जगदिस बाबो ना रूप माई गोत वानू तोके अतित गहाँ उंची पहाडिया नदी इजा इजा यानि मा, बाबा, दिदी, बुली, बुली एटले एनी छोटी बहन, दाज्यू यानिके बड़े भाईया अब बधा एने एक पचेक यादा आओ वालाएगा एननु गाम, एनो पहाड, एनचे ना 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 पहाड, वो एमाई रमतो, वो एर खडतो, वो ए नदी त् पड़ी, के मदन ने, जगदीस बाबुना रूप मा, कोण लाईगो, एना मा, बाबुजी, के कोण एने एमा देखाणू इतरते विचारवा लाईगो, त्यार मन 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 मा बोलेचे, इजा लिगा मारा माँ छे, तो के ना मा न थी, नहीं, के ना मा न थी, बाबा, नहीं, के बाबाई नथी, दिदी, के भुली, मोटी दिदी, के मारी बेन भुली छे, तो के ना इपन नथी, दाज्यू, तो के हाँ, दाज्यू, जगदीस बाबुना रूप माई, के मने मारा मोटा भाई मड़ी गया ओए, उ मदन ने, लागवाला लाईगो, आगड बोले छे, द बेचार दिवस माज, आतो पेली मुला कात हतीन, पेली मुला कात माईने, खबर पड़ी गीगा, डोटी अलगो न छे, मदन अने, जगदीस बाबु पड़ेनी बाजुना गामना, छे, एटले बेईने एक लागणी बन्ताएगी, बेईसाथ, बेईनी वच्चे जे, बेचार दिवस माई बेई एटला नजिक थे गया, के मदन नेनो मोटो भाई मड़ी गयो है जाने, आने, जगदीस बाबु नेनो पोता नू कोई व्यक्ति भाई मड़ी गयो है उबेईने, लागवा लाई गयो हतो, जेवा जगदीस बाबु टे, केफे मा एंटर थाए, के जगदीस बाबु नेनो थाए, यहां तो टेबल उपर मदन धोडी ने आवी जातो, जाने, रोजे नी राह जोतो हुए, के जिवा जगदीस बाबु आवे वो टेबल पर तेया, पोची जातो ने, जैन, दाजियू, जैहिन, आम सलामी करे ने, जैहिन बोलतो, जैहिन मतलब जैहिन, आपड़ा मना देन, 26 मी जान्युआरी, रिपबलिक डे, आपड़ा देश नो एक दिवस प्रजासता, जे आपड़ी स्वातंत्राय दिन जेने कही सकाई, के रिपबलिक डे, तो पोटे पन जैहिन बोलतो होतो, जगदीस बाबु ने, पची, हागड बोलतो, दाज आध्यू आज्तो ठन भःते, दाज्यू एटले मोटा भाई, एने, जगदीस बाबु के बाबु जी, हवे नो तो, एन एटली लागनी था, इक एटलू पोता न पनो लागवा मेंडू के दाज्यू कहीर नद बोलावतो, कारण के मदननने खबर हाती, के दाज्यू सु था अने ये पन खबर अती के जगदिस बाबु पना समझी सकते के दाज्यू एटले मोटा भाई थाई तो आपने गणा काठिया वड़ी ए मोटा कईने बोलावी एन कैक ने कैंगे उन नाम ले एटली एने खबर होई के पाई आनो और आ थाई छे जगदिस बाबु ने पन खबर तिक दाज्यू एटला मने एक रिस्पेक्ट आपए छे मोटा भाई कईने बोलावे छे एटले हम किये छे के दाज्यू आज तो ठंड बहुँ पड़े छे ही के दाज्यू किया यहां भी हीम गिरेगी यानि कि यू पड़ेगा यू एटले हीम के दाज्यू पहार मां तो ब महुँचने से पहले वहां पहुच जाता कि दाज्यू हारे वात हो गरे कि दाज्यू आतो ठंड बहुत छे आजा यह बर्पड से दाज्यू काले तमें बहुँ थोड़ू खादू टुक मैं केर करवा माइंड हो जाने कि एनो पोतानुद मोटो भाई चे एवी जरीते कि त अवाजनी प्रतिध्वनी पोचे के पढगो पोचे ए पेला तो मदन छे तिया पोची जातो अने चा छे एने आपी ने पाछो आवी जोतो होतो ओडर लेकर फिर आते जाते जग्दिस बाबू से पूछता दाज्यू कोई चीज के बिजाना टेबल ना ओडर लेतो उईने त्यारे पणी दाज्यूनी हम भाडली धाज करतो के कोई चीज जोए कहीं जोए छे तमारा माटे पण कहीं लाओ एम पूछतो जरेतो टुकम एटली एनी केर करवा लाईगो बिजाना ओडर नी साथे साथे पणी दाज्यूनों ख्याल रागतो होतो यानिकि जग्दिस बा आतूर्ता और लगन से दुहराता जितनी आतूर्ता से बहुत दिनों के बाद मिलने पर मा अपने बेटेक को चूमती है कि दाज्यू सब्द एटली आतूर्ता थी एटला प्रेम थी ए दोहरावतो जहतो बोलतो जहतो जाने कि एटला इस समय पछी माने एनू बाड़क मेड जहें वाल थी पकडिने जहें चूमती होई जहें एने भाल करती होई रिते एने भाल थी ए दाज्यू सब्द बोलतो होतों कुछ दिनों बाद जगदीश बाबु का एका की पन दूर हो गये ठोड़ा कद्दीव समा जे हाव एकलू एकलू लू लागतो तो जगदीश मदन मड़ी गियो अटले जगदीश बाबुने चोक केफेज नहीं आखो शहेरेनू पोतानू हो येवू लागवा लाईगू तो परन्तु अब उन्हें यह बार बार दाज्यू कहलाना अच्छा नहीं लगता और यह मदन था कि दूसरी टेबल से भी दाज्यू के हवे सु करतो तो के हालो टेबल उपर चाहिने बोले के दाज्यू तमार माटे कहीं लाऊ तो ठीक छी बेपूर्तूरी पर बीजा टेबले थे पन राड़ो नाखिक दाज्यू तमारे कहीं जो ये दाज्यू थोड़ू इरिटेट लागे के आँ हावे नथी गमतु आहूं दाज दाज्यू दाज्यू बोईलाज करे छे थोड़ू जग्दिस बाबुने पेलू थियो मनमा अम गुस्वाए वो अने मदन छे बधे थी दाज्यू दाज्यू ज कहीं ने बोलाओ तो रहे तो इतो नानू बाडग छे एक मोटो भाई मड़ी गयों लागतू तो एटले याव करतो तो एने थोड़ू समझाई के भाई अटला बदा मानसों निवच्चे आवी रिते न बोलाई के भाई दाज्यू शब्द जग्दिस बाबुने खबर छे के दाज्यू अटले सुथै बधा ने तो खबर ना थे बधा निमला के काहमू दाज्यू दाज्यू के नावा म बाणस ने बोलाऊ दोसे एटले ने विजा मानसों नू विचारी ने जग्दिस बाबुने थोड़ू इरिटेशन थातू हतू एटले ने आगमतू नोतू थे यारे जग्दिस बाबु येगी दू मदन इधर आवो के मदन अहां आव तो मदन बोईला आया दाज्यू वात बाद मा दाज्यू द बोलतों आया दाज्यू इतू मोटा पही केतो अथो पन बधा ने तने खबर हुएकी मोटा भाई के चेहां दाज्यू अटले का हूं गेतो है से उँ लागे आपने पणा पाठणू खाली सिर्षक जोए दाज्यू अटले आपने नेम देगा हूं अस सकी के दाज्यु शब्द पाछो बोईलों मदन एटला मातो जगदिस बाबुना जे मिडल क्लास संसकार होई ये जाने बार आवी गया जे रितनों इमानस देखातो तो एनी बदलेनों अंदरनों गुसो जे बार आवी गयो अन्ने जे अपनत्वनी वो लुकिने के रहिमन धा प्रेम का न तोड़ो छिटकाए टूटे से फिर ना जुडे जुडे गाठ पड़ जाए के अमुख संबंधो नो जे दोरो छेनी साव पतल वई न तोड़ो जोए बने तिया सुदेनी केर करवी पड़े न साचवो पड़े अन्ने जोई टूटी जे तो पाछो जोडी सका तो न थी अने कदा जोडी पंड लें तो वच्चे एक गाठ रही जे मतलब एक मंदुख रही जे अमारी साथे आओ ख्याओ थयो हदू तो अईया पड़ अपनत्मनी जे एक पतली दोरी बेनी वच्चे बंधानी आती जगदिश बाबु अने मदन नी वच्चे ए जगदि अपन उचनी जोहे ने बांध्येन संबंध कोई साथ है तो इताके न ही जाजा पड़ आयां तो एक लागणी ना संबंध होता स्वार्थना संबंध होत है पर अपने अपने अहंकार आवे गयो जगदिश बाबु ने के पाई हुँ आवो जेंटलमेन मानास हुँ आवो बाबुजी टाइप माना मने साहाबने बाबुजी केवानी बदले वात वात मा दाज्यू दाज्यू आखो दिवस करे जे बिजा टेबले समझो के चार पाच जना बेठा हुए निया थियंकि एक दाज्यू एटले उला बदा तरक फरी नाम जोएगा कोन छे दाज्यू वर्याका आने दाज्यू के एटले थोडुक शरम जे जग्दिश बाबु ना वालेगो एटले ना मिडल ग्लास जे संस्कारताई जागी वोई ठा औने एनी जे बेहनी वचे अपनत्वन जे बंधानू तो एनी अहंकार ने सामे अपन तो अटकी साइको नई दाज्यू चाय लाओ तो ए मदन तो भी चाड़ो भोड़ो एना तेकदम प्रेम हतो एना प्रतिय जग्दिश बाबु प्रतिय एटले बोईलो के दाज्यू चाय लेएँ तो मैं मने बोलाई वो अचे तरते ने पूछे चेक तमर माटे चाल लेएँ तो त्यारे जग्दिश बाबु बोले चे चाय नहीं लेकिन यह दाज्यू दाज्यू क्या जिलाते रहते हो दिन राद किसी की प्रेष्टिज क्या ख्याल भी नहीं है तुम्हें आटलो गुस्सा माँ चे ए जग्दिश बाबु एकितु चाय नथी जोती इके पना वात व बाड़क टेबल साप करवानू काम करे चे एने एक व्यक्ति मोटा भाई जे वो लाइग हो छे तो इथोड़ा समझवानों के भाई जग्दिश बाबु एक सारा मानस छे एक जेंटलमेन मानस देखाई छे एने हुआ उदाज्यू दाज्यू कौस्तो कैस्तो बिजानी सामे एने शरम आउसे तो इक यही बाड़क समझतू न थी एने का यहाँ उंडू समझणई न वो एने तो बस एक पोतानू व्यक्ति देखान्टल पोतानू भावी व्यक्त करे चे एनू ध्यान राखे जेनी केर करे चे पड़ जग्दिश बाबु गुस्सामा बोले चे चा न जोती पड़ वातवातमा उदाजी उदाजी उखे वानो बन करी देएके कोईनी प्रतिष्ठानी ताने खबर न थी पड़ती आवी रीते वातवातमा न बोलावाई एके पड़ कदाच आज भात चो मदनने बेसाडी ने शांती थी जग्दिश बाबु ये समझाई विवत तो गुस्सा मामानस बोली नाखे छे एकदम गुस्सो होई एटले बोलाई जाई चे पन पछी पछेता हो थाई तो एकाई फाई दो था तो न थी पन जग्दिश बाबु अच्छानक आवा गुस्से थेई गया न आव बदु बोली गया एक खबर नहीं के उबदु बोली जवो शब्दो पर अधिकार नहीं रख सका के क्रोध माई सू शब्दो बोले चे शब्दो उपर कंट्रोल रियो ने उनके गुस्वावेन तेरे उखुँ बोल उखुँ करो नी मने खुद ने खबर न होई आग गुस्वा एक एवी वस्तु जे पन गुस्वा आउतो न थ ये एक मनुषिया जातमा टे खोटू झे गुस्वा आवी थाई जह इन पचितामें न कर्वाना कारिया करी नाकोन सफिर्फ enjoys यो कामनो लोभ मां आवेन तमें कैंके उखरी नाकोन सफिर्फ पच्छेताओ थाई तो सूख कामनों के मोहमान आव लोगमान आव बधु होई छे पण अमुक एनी लिमिट मारे उजोए तो गुस्षो आपडे करता नथी गुस्षो आपडे आउतो नथी गुस्षो आपडे लाविये छीए तो आनी जग्ये जो जग्दिस बाबु ना कंट्रोल नर्यों केवा शब्दो बोले छे के बैया नानू भाडग छे बिचाडू मा बाप भाई बदा थी दूर छे मने मोटो भाई समझे छे अवे हुँआ ने पूछीस के आप प्रेष्टिज नो ख्याल नते हमी बिचाडाने हुँ खबर के प्रेष्टिज सू छे इत प्रेष्टिज बाबो ने ख्याल नर्यों अटला ही उसे थाई गया पर मदन बिना समझाही सब कोट समझ गया के मदन एक यह बाड़ा का तू घर परिवार थी दूर तो यहने जाने काई समझवानी जरूरत नथी इरीते जाने बद्धूज समझी गयो हुए यहुँ मदन चेहरा पर भावतरत लागवालाईगो हावे अच्चानक तमें जेने अटला पसंद करवालाईगा हुए जेनी साथे तमारी एक पोताना पणानी लागणी बन धाए गयो एक संबन जोड़ाए गयो हुए यह व्यक्ति साथे तमें हडी मडीने रेता हुए वोलुकी ने के बिजु मानस कदाज बे लाख हामारी जेन तोई दूख न थे पन पोतानु मानस थाली एक शब्द पन कई जाई ने तो आपड़े मरवाजेव थाई जाई जाई चे काणके अंगतना घा छेनी बो उंडा लागे उपर ना घात उपर छलाद लागे यह काई उंडी असर पन मदन छेई काई बोलतो नथी मदन को जगदीस बाबु के व्यवहार से गहरी चोट लगी के मदन ने छे जगदीस बाबुना आवा व्यवहार थे एक दम उंडो हो छे ए कालाई गो होतो मेनेजर से सीरदर्द का बहाना कर वह कुटनों में सीर के सीरदे कोठरी में सिस्की यहां भर रोता रहा कि जगदीस बाबु आवा वुखी जाना पछे एनी हामे काई बोलतो नथी क्याई कोई ने काई केतो नथा मुख जन्यान रडवा मने पर मदन काई एक्टिविटी करतो नथी कोई जात्म आवबाव दे खाडतो नथी पड़ मेनेजर पासे गियो औने कि मने बोवज माथु दुखे जाऊ बहानु करी रजा लएली दी औन अंदर जेनी कोठरी अती तिया जाइड गुटनों पर बेसी गियो औने एकदम जोर जोर ती सिस्की आम स्वास गुटतो गुटतो एकदम रडवा लागो का सूम मने दी दू बधानी सामेना रेडो पड़ एकलो जईने ए रडवा लागे छे घर गाउसे दूर एसी परिस्थिती में मदन का जगदीश बाबु के प्रती आत्मियता प्रदर्शन करना स्वाबाविक ही था क्या आतो सहज छे स्वाबाविक छे आवेज के मैं किदू ने के इसी कारण आज प्रवासी जीवन में पहली बार उसे लगा जैसे किसी ने उसे इजा की गोदी से बाबा की बाहों से और दीदी के आचल से आचल की छाया से बलपुर्व खिच लिया हो के जाने एटला माटे जी का आज कारण थी आज अटलू गर परिवार थी के दूर रह पन क्यारे आओ नतितियु पन आज जाने के में जेकर मारा पोताना मानों बाहा जाने जाने एटो पर अंतर की गुमरती वेदना की आखों की राह बहार निकाल लेने पर मनुष्य जो भी निस्चे करता है वह बावुक्षानों की अपेक्षा अधिक विवेकपुर्णा होते हैं कि जो आ त्रण लिटी मां छे एट लुकेवा मां आगे छे के बलपुर्व केनी खेची लिदोवई पन आजे भावुक्ता छे ए ज्यारे स्थाई न थाई त्यारे ही के अंदर ज्यारे वेदना उमडी उमडी ने आओ त्यो लुकेवे निके तमे दुखीवा मां त्याराम धबावीने नी राखवानू पले बधानी सामेनी तो पन क्यां रडी नाखे मानस रडे ने तले थोडूक दुख छे ए मतलब भार जे मनमा धबातोवई नी हडवो थाई छे तो के अंदर नी जी भावना ओज अंदर नी वे अन्ने ए रडी ने पची जे और मनूष्या निस्चे करे छे ने एकदम ड्रड़ थाई जाई चे तो मदने पन क्याक निस्चे करी लिदु पेला तो रडी लिदुه एकदम जोर जोर थी औन्ने पति वेद ना आसुद्वारा बार काडी ने पची नकई कैईरू क्या एक मारस माने मेडो जहने हुँमारो मोटो भाय सम्मत्तो तो, एन्य मरीहार कहिर आउँ कैरू, आटलो बदू, काई पर समझा विचारय और रह गरेने मनेढेदिधू, मने तो खुदने खबरे नथि, का सामाट्या आउँ करेचे, मदरफने तो खबरे नोति, तो के एन् विजिवारी विश्वास करे ज नहीं, और करे तो बहुत ध्यान देने करे, तो नहीं नकी कर लिदू, सीरियलोमान, पिच्चरोमान जो वो कियांके नहीं दगवाँ में, पेला घडिक रडी लिएन, पछे आसू लूछी नकी करे गा, अवे आज पछे आवू, थासेज नहीं अवे एकदम द्रड थाई गिया छूँ, अवे आँ थावाज नहीं देज, तो मदन पण पेला रडी न, पछे नकी करे रू, के हवे कोई मानस साथे हूँ, आवी बातचिते नहीं करू, कोई मानस साथे आवी जे तादात्माई जे नहीं बान्तू, अवे खाली महारा काम इस सिवय नी कोई बीजी एक्टिवीटी, नहीं, मदन पुर्ववद काम करने लगा, मदने निस्चे इतो करीली दूग, अवे बस, अवे कोई दाज्यू जेवो मानस महारा जीवन मा आउसे, नहीं, वो लुके बाई नहीं, आत्म सम्माण थी वालू बीजु काई, नहीं, पेला आत्म सम्माण, ए बीजी बदी तो मोह माई आछे, अई वाची एतो थाई, पन पेला आपनी सेल्फ रिस्पेक्ट होई जोए, पछी बीजू बदू, तो मदने नकी करीली दूग, अवे बस, अवे कोई नहीं, क्या एक माना सूपर में आटलो विश्वास कही रो, अ अवे ने दरड़ निस्टे करली तो काऊ, जगदिस बाबु हामे तो नहीं बोलू पन, बीजो कोई आउसे न, तो एनी आरे काई भी जिवारता लाप नहीं करू, और अवे मधन छेक्टम, अंदर थी पेलो थाई गयो, दरड़, और जिए पेला काम करतो, टेबल साप करव इमाटे चाल आउतों, दाजियो, दाजियो घरतो रहेतों, इब दुदू भूली ने पिलानी जेम, जेम काम करतों, इपाछो काम मा लागी यो, दूसरे दिन केफे जाते हुए अचानक ही जगदिस बाबु की भेट, बचपन के सहपाठी हेमत से हो गई, के एक दिवस जग हेमत एने मड़ी क्यों, केफे में पहुँचकर जगदिस बाबु ने इशारे से मदन को बुलाया, के केफे मा बेगिया एमत ने लेंग्यों, आपने बेयां चापी हे, तो जईने एने इशारो करी ने आम मदन ने जे बोलायों, परन्तु उन्हे लगा जेसे वह उनसे दू जगदिस बाबु को ही कहना पड़ा दो चाई दो आमलेट। केस वह उन्हें जगदिस बाबु यह सामे थी ओडर आपो, परन्तु तब भी लाया दाजियों कहने की अपेक्षा लाया साब कह करवा चल दिया। कहा, कि हमन्त पन सहपाठी अतो मतलब बाडपन नो इपन पहाड नो हमन्त नाम व्यक्ति जगदिस बाबु नो दोस्त तोई। एटले एने लाया साब कीदू? एटले हमन्त नेम लाईगू के शायद आ पहाड नो छे। आ रिपीट ठ्यूचे जोओ पेली वार जहरे लाया साब एम बोईलो तोने मदन त्यारे जगदिस बाबु ने पहाड नो लाईगो। एटले जगदिस बाबु यह क्या नो छो उनके आ पहाड नो छेनो बुदू पूछी नहीं साथ आत्मियता कैरी हती। तो आईया लाया साब कीदू एटले हमन्त ने पन लाईगू क्या पहाड नो हो यहू लागे छे। त्यारे जगदिस बाबु जवाब आपे छे हाँ रुखास आ उत्तर दे दिया जगदिस बाबु ने और वार्ता लाबका विशय ही बदल दिया। मदन चाई ले आया था मदन चा लही ने आवियो। त्यारे नाम क्या है तुम्हारा लड़के हमन्त ने एहसान चड़ाने की गरत से पूछा। नाम सूचे लड़के कुछ क्षणों के लिए टेबुल पर गंभीर मोन चा गया। जगदिस बाबु की आँखे चाई की प्याली पर ही जुकी रह गई। मदन की आँखों के सामने विगत स्पृतियां गूमने लगी। के थोडिक शण माटे तो टेबल उपर गंभीर मोन नथी मदन बोलतो नथी जगदिस बाबु काईं बोलता ने हेमन ते पुछिली दू के तारू नाम सूचे कारण के सामाटे तो के जगदिस बाबु अने मदन छे फ्लेश बेक मावे आगया। काण क्या रिपीट ठ्यू जहारे मदन पेलिवार चाहिली एई वो तो तो त्यारे जगदिस बाबु यहनू नाम पुछू नाखी वारताला पेना मगजमा आतित छे ए गुमवा लाईगू का आवी जरिते मार्यानी साथे दोस्ति थेगी उमोटा भाय गणवा अमेंड़ो तो जगदिस बाबु नी आखो चानी प्याली उपर ट्रेकी रही जुकी रही अने मदन नी आखो मा पन जूनी स्पृति ओछे ए गुमवा लाईगी जगदिस बाबु का एक दिन एसे ही नाम पुछू आवी जरिते जगदिस बाबु यह पन मने नाम पुछू तो पिर दा दाजियू आपने तो कल थोड़ा खाना खाया के पछे ये पड़ याद आवा मैंनो के दाजियू तो में तो कल बहु थोड़ू खातू तो आपने के मदन के तो होतो और एक दिन किसी की प्रेष्टिज का ख्याल ही नहीं रहा तुम्हें पछे अचानक जगदिस बाबु आ जगदिस बाबु ने आखे उठा कर मदन की ओर देखा उन्हें लगा जेसे वह अपने जेसे अपिवह जवाला मुखी सा फट पड़ेगा जगदिस बाबु आम उचुव पाड़िने मदन ना मोडासा में जोयू तो जाने अमना ज्वाडा मुखी नी जे मेना मननी भावना जाने ठलवेए जसे के आपन अमना बुस्से थसे पन दाज्यू मदन छे उकरतो नथी हेमतने आगरा के स्वर में दुहरा या क्या नाम हे तुम्हारे हेमतने पाचु पूईचु के सू नाम छे त्यारे तारु त्यारे मदन बोले छे बोय कहते हैं साब मुझे एक मना यह बोय कहिने बोलावे छे कारण के जग्दिस बाजबु पासे थी दाजेलो एमन्त पूपरपणी विस्वास करतो नथी के वरी बीजिवार आवू था एमन्त ने उंकव के मारू नाम मदन छे न वड़ी एमारी रित मारी आवी मारी लागणी ने वड़ी दुख पहुच ठाल एटलू कई दिया छे के मने बोय कहिना यां बोलावे छे संक्षिप्त का उत्तर देकर वह मुढ गया आवेश में उसका चेहरा लाल होकर ओर भी सुन्दर हो गया था कि जग्दिस बाबु ने पन खुब पचता हो था है छे कि में बोव खोट्टू कहिरू अन्ने आप पाट पूरो थाई छे दाज्यू नू अने मदन वच्चे जे आत्मियता बंधाई जाई छे कई रीती आत्मियता डूटी जाई छा बदू वरणान सरस्मजानू कईरू छे अन्ने मदन छे ए हवे हेमन साथे पनी रिलेशन पाचा जोडवा मां तो नधी हवे नेक्स्ट प